विन्डोस 10 मेν एक दिक्क्त आती है जब हमने wifi connect करना होता तो कईवार वो connect नहीं हो पाता जैसे अँदि यहां पर wifi network है तो ये दिखे ही इसको मैंने अब connect करना है ये wifi तो ये दिखे हिए इसको मैं करूँँगा connect तो यह देखी यह नहीं हो रहा है, connecting मतलब दिखाता रहेगा, check network check कर रहा हूं, तो यह होगा नहीं, इसका reason क्या होता है, इसका reason यह है कि मतलब अगर तो password वगर आमने change कर दिया, WiFi का name वही same है, पर password change कर दिया, तब यह देखी, यह connect नहीं हो पाता, तो ऐसे ही चलता रहता है, तो इसको connect करने के लिए अब इसको हम करेंगे cancel तो इसका हल बता रहूं मैं अगर नहीं connect हो रहा है आपका wifi तो आपने क्या करना है wifi में जाना है और manage non network में जाके यह देखिए यह हमारा है तो यहाँ पर आपके बहुत सारे wifi की नाम दिखा देगा जो आपने कभी connect किया था उनको भी सभी को forget कर देना है तो अभी मैं इसको forget कर रहा हूं कर दिया अब इसके बाद फिर मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा तो यह देखिए अब यह इसको connect to automatically मतलब जब भी हमारा यह मिराज नाम का wifi ओन होगा तो यह अपने connect हो जाएगा इसका मतलब अब automatically connect कर दिया मैंने तो अब यह देखिए हमें पासवर्ड पूछ रहा है पहले नहीं पूछा क्योंकि पासवर्ड पहले मैंने wifi का चेंज किया था इसलिए वो दिक्कत आई थी अब मैंने वो यहाँ पर type करके देखा था कि मेरा caps on है या off है क्योंकि मेरे जो laptop में दिखाता नहीं कहीं पर caps on है या off है इसलिए मैंने search बार पर type किया था तो अब यहाँ पर अपना wifi password आपने भर देना है तो यह connect में ही हुआ इसका क्या कारण है इसका कारण है मैंने गलत भर दिया है password इसलिए नहीं connect हुआ है अब सभी भरेंगे तो यह देखे इसको yes कर देना है तो आप देख सकते है हमारा connect हो चुका है पर यहाँ पर एक setting में बहुत करना बहुत जुरूरी है तो आपका जो मुबाइल का डाटा है ना सारा खत्म हो जाएगा यह विंडूस 10 में बहुत असान कर दिया यह सेट आज मीटर कनेक्शन इसको ओन रखना है तो आपका डाटा जो बिल्कुल कम यूज होगा यह देखिए connect हो चुका है अब इसको यहाँ पर उपन भी करके द